दोस्तों, Inflamatory Arthritis क्या होता है? सूजन वाली गठिया क्या होता है? Inflamatory Arthritis के प्रकार कितने होते हैं? और इसके लक्षन क्या होते हैं? अगर सही समय पे इसका इलाज न किया जाया, तो क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकती है? तो आज मैं, Dr. Rajiv Ranjan, इस वीडियो में आपको ये सारी चीज़े, जो कि एक Inflamatory Arthritis, जो कि एक सूजन वाली गठिया है, उसके बारे में जनकारी दूँगा. तो चलिए, सबसे पहले जानते हैं, कि Inflamatory Arthritis क्या है? Inflamatory Arthritis कहने का मतलब कि, आपके जोडों में Inflamation हो रहा है, मतलब उसमें सूजन हो रही है, करने का मतलब उसमें आग लगी है, सिंपल भासा में आग को हम Inflamation बोल के बराबर compare करते हैं, तो अगर किसी भी जोइंट में आग लगी है, तो Inflamatory Arthritis बोलते हैं, सो आग लगी तो क्या-क्या symptom और लक्षन हो सकते हैं Inflamatory Arthritis के, जैसे सबसे पहले आपको दर्द और Stiffness होगा, जैसे ही आप सुबह सो के उठते हैं, तो आपको जोडों में एक जोइंट में या multiple joints में दर्द हो सकता है, या Stiffness हो सकता है, जो ये Stiffness सुबह सुबह आधी घंटे से जादा होता है, जैसे जैसे आप काम करते हैं, आपका खून का प्रवाह बढ़ता है और Stiffness और दर्द कम होता है, दूसरा लक्षन जो हम देखते हैं कि सूज जाता है, कोई एक हाथ का कोई joint सूज गया, या wrist सूज गया, या कलाई सूज गई, या आपका घुटना सूज गया, टकना सूज गया, या फिर shoulder में दर्द या stiffness और सूजन आने लगी, तो ये सूजन भी आने लगता है, अगला जो लक्षन जो हम देखते हैं कि आप जैसे उसको टच करते हैं, तो आपको वो गरम फील होता है, कभी-कभी किसी joint में redness भी आ जाती है, मतलब लाल हो जाता है दर्द के कारएं, उसके बाद धीरे-धीरे आपको काम करने में मुश्किल आती है, जिसको हम loss of function बोलते हैं उस joint का, अगर घुटने में हैं, तो लंगड के आप चलेंगे, कलाई में हैं, तो कलाई का movement या कलाई से कुछ काम करने पर दर्द होता है, अगर fingers में हैं, तो आपको कोई समान खोलने में, बंद करने में, fingers से मुश्किल आती हैं, तो ये inflammatory arthritis के लक्षन हो गया, inflammatory arthritis और सूजन वाली गठिया का कारण क्या होता है, सबसे ज़्यादा important कारण हम बोलते हैं, autoimmune disease, मतलब आपकी immunity बहुत ही बढ़ जाती है, और अपने ही body को, अपने ही organ को बीमारियां करवाने लगती हैं, जिसको हम autoimmune disease लगते हैं, ये immunity, ये हमारा जो normal immune system होता है, उनका काम होता है bacteria virus से fight करना, infection से fight करना, लेकिन जब ये हमारे ही body को ये damage करने लगती हैं, बीमारिया करवाती हैं, तो autoimmune disease बहुत है, जितने भी inflammatory arthritis के example है, जैसे कि rheumatoid arthritis, psoriatic arthritis, ankylogin spondylitis, reactive arthritis, lupus, या बहुत सारे सौस से भी ज़्यादा ये autoimmune बीमारियां जो की गठिया करवा सकती हैं, दूसरा important कारण जो हम देखते हैं, वो देखते हैं crystals, मतलब की uric acid का crystal, या कुछ calcium के crystals होते हैं, ये भी गठिया और inflammatory और susan वाली गठिया करवा सकती हैं, कभी-कभी कुछ मरीज, खासकर especially बच्चो या भुजूर्ग में कुछ cancer होता है, blood cancer या दूसरी परकार के cancers होते हैं, वो भी गठिया का रूप धारन करके present कर सकते हैं, चौथा जो हम देखते हैं, infections देखते हैं, या कोई viral infection या कोई दूसरा bacteria वो joint में infection करवाते हैं, लेकिन ये infection वाली गठिया बहुत ही rare देखी जाती हैं, अलिस आपको कोई दूसरी बीमारी ना हो, उसके साथ ये चीजे जेनरली देखी जाती हैं, So, inflammatory arthritis एक joint में होता है, तो इसको हम inflammatory mono arthritis बोलते हैं, अगर दो से चार जॉइंट में गठिया के लक्षन है, सूजन वाली गठिया, तो हम इसको बोलते हैं, Inflammatory Oligo Arthritis, जब आपके बोडी में 5 और 5 से जोडो में सूजन और दर्द है, जो कि Inflammation वाली गठिया है, So, हम इसको बोलते हैं, Inflammatory Poly Arthritis, So, इस परकार से इसको डिवाइड करते हैं, और उसके कारण अलग-अलग होते हैं, So, Rheumatologist का जो काम है, पता करना है कि आपका Inflammatory Arthritis किस बीमारी से हो रहा है, और फिर उसका जल्दी डियागनोसिस करना ज़रूरी होता है, क्योंकि इसका अगर जल्दी डियागनोसिस न किया जाए, तो ये धीरे-धीरे सारे ओर्गन में spread करने लगता है, और damage करने लगता है, जैसे कि चमने में लाल-लाल दाने करना, आँखों में सूजन करना, लाल हो जाना आँखे बार-बार, या मुँ में बार-बार चाले होना, या फिर मान स्पेशियों में दर्द, बुखार, वजन कम होना, या फिर अंदर के जो और्गन हैं, इंटर्नल और्गन जो है, जैसे फेफड़ा, हार्ट, किडनी, आते, सब में ये सूजन फैलने लगती है, ये आग फैलने लगती है, बहुत ज़रूरी है, इसको जल्दी डागनोसिस करना, और सही इलाज करना है, इंफ्लामेटरी अर्थराइटीस के जो एक्सपॉर्ट होते हैं, जो इसके बीमारियों का पूरा अध्यान करके इलाज करते हैं, वो रूमेटरोजिस होते हैं, तो जब भी इसके कोई भी लक्षन दिखे, तो आपको रूमेटरोजिस से मिलना चाहिए, आशा करता हूँ ये इंफ्लामेटरी अर्थराइटीस पे जो वीडियो मैंने आपको बताया, जो समझाया, वो आपको पसंद आया हो, अगर समझ में आया हो, अगर समझ में आया है, तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें, मेरे इस मेटरीग्राम चैनल को सब्सक्राइब करें, इस चैनल पे मैं अर्थराइटीस और आटो इमीन बीमारियों के बारे में, जितने भी facts हैं, scientific data है, वो public awareness के लिए मैं बताते रहता हूँ, कि इन बीमारियों का knowledge पबलीक को बहुत ही कम है, इवेन अच्छे अच्छे डॉक्टरों उसको भी नहीं होता है, धन्यवाद दोश्तों, नमस्कार.